जब एक इंसान दूसरे इंसान से बदला लेना चाहता है तो बदला लेने से पहले एक षड्यंत्र जरूर बनाता है, लेकिन कभी-कभी इंसान अपने ही बनाए हुए षड्यंत्र में बुरी तरीके से फंस जाता है। तब उसे एहसास होता है कि दूसरों को दर्द और तकलीफ देने का मज़ा क्या होता है। आज की कहानी में भी सेम कुछ ऐसी होता है। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं Safar Crime Tak। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूँ, दरअसल ये घटना है उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश का एक जिला पड़ता है सीतापुर और इसी सीतापुर का एक थाना पड़ता है संदना। संदना थाने के अंतर्गत एक गांव आता है हरिहरपुर और इसी हरिहरपुर गांव का रहने वाला राम प्रकाश। राम प्रकाश की पत्नी का नाम सोमवती। राम प्रकाश जो खेती किसानी का काम करता है। राम प्रकाश के टोटल चार बच्चे हैं, जिसमें बड़ी बेटी संगीता। संगीता जैसे ही जवानी के दहलीज पे कदम रखती है, राम प्रकाश संगीता की शादी रीति रिवाज के तहत परमेश्वर से कर देता है। परमेश्वर जो रसूलपुर गांव के रहने वाला मुन्नी लाल का बेटा है। परमेश्वर भी खेती किसानी का ही काम करता है, जिसके पास अपना खुद का सात बीघा ज़मीन है। संगीता जब शादी कर अपने ससुराल जाती है, अपने पति के साथ बड़े ही खुशहाल तरीके से जीवन व्यतीत करती है। देखते ही देखते लगभग छः साल का समय गुजर जाता है और इन छः सालों में परमेश्वर के तीन बच्चे भी हो जाते हैं, जिसमें दो बेटियां और एक बेटा। परमेश्वर के ही गांव का रहने वाला छोटू, छोटू जिसकी उम्र है लगभग 19 साल। छोटू के पिता का नाम राम बाबू। छोटू जो शादी ब्याह में सेज बनाने का काम करता है। छोटू परमेश्वर को अपना बड़ा भाई जैसे मानता है, लेकिन छोटू के पास जब भी फुर्सत मिलता है अक्सर अपने गांव में इधर उधर घूमते रहता है। एक दिन छोटू घूमते फिरते खेतों में जाता है, वहाँ पे उसकी मुलाकात परमेश्वर से होती है। छोटू और परमेश्वर की काफ़ी दिनों के बाद मुलाकात होती है, इसीलिए छोटू वहाँ खेत में बैठ जाता है और परमेश्वर से घंटों देर तक बातचीत करता है। जैसे ही दोपहर का वक्त हो जाता है, परमेश्वर को भूख लग जाता है, इसीलिए परमेश्वर छोटू को अपने घर पे भेजता है और खाना मंगाता है। छोटू खाना लाकर परमेश्वर को दे देता है। उसके बाद से छोटू को जब भी फुर्सत मिलता है अक्सर परमेश्वर के पास जाता है, घंटों देर बैठकर उससे बातचीत करता है। बात कर रहा हूँ मैं 26 मार्च 2014 के रात्रि के वक्त। छोटू अपने घर परिवार वालों से ये कह करके घर से निकलता है कि मैं एक शादी समारोह में जा रहा हूँ, लेकिन एक बार छोटू जब अपने घर से बाहर निकलता है उसके बाद से दोबारा कभी घर ही वापस नहीं आता है। अगले दिन छोटू के घर परिवार वाले उसकी हर जगहों पर तलाश करते हैं, लेकिन छोटू का कहीं कुछ पता नहीं चलता है और देखते ही देखते दो दिन का समय गुजर जाता है। आखिरकार 26 मार्च को छोटू के पिता नज़दीकी थाने में जाते हैं और छोटू का गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज करा देते हैं। पुलिस जब गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज करती है उसके बाद छोटू की तलाश करना शुरू कर देती है। पुलिस भी अपनी तमाम कोशिश कर लेती है, देखते ही देखते और दो दिन का समय गुजर जाता है, लेकिन छोटू का कहीं कुछ पता नहीं चलता है। और आखिरकार 28 मार्च को मेदपुर गांव के एक खेत में छोटू का डेड बॉडी गांव वालों को मिलता है।
गांव वाले जैसे ही छोटू का डेड बॉडी देखते हैं, इस बात की जानकारी छोटू के घर वालों को दे देते हैं। छोटू के घर वाले जब घटनास्थल पर पहुंचते हैं, उसकी डेड बॉडी को देखते हैं, दहाड़े मार कर रोना धोना शुरू करते हैं। साथ ही साथ इस बात की सूचना नज़दीकी थाने में भी दी जाती है। पुलिस को जैसी सूचना मिलती है, पुलिस अपनी टीम के साथ घटनास्थल पर पहुंचती है। पुलिस जब छोटू के डेड बॉडी को चेक करती है तो मालूम चलता है कि छोटू के गले में एक गमछा लपेटा गया है। दरअसल उसी गमछे से छोटू का गला घोंट करके हत्या किया गया था। पुलिस सबसे पहले छोटू के डेड बॉडी को अपने कब्जे में लेती है और उसे पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है और फिर छोटू के पिता बाबूराम के ही तहरीर पे धारा 302 के तहत मुकदमा दर्ज करती है और इस केस की छानबीन करना शुरू करती है। पुलिस भी अपनी तमाम कोशिश कर लेती है। देखते ही देखते और दो दिन का समय गुजर जाता है, लेकिन अपराधियों का कहीं कुछ पता नहीं चलता है। इसीलिए पुलिस अब अपने खबरियों को भी काम पर लगा देती है। तभी 30 मार्च को एक खबरी थाने में जाता है और पुलिस वालों को एक सूचना देता है। खबरी कहता है कि साहब, छोटू के ही गांव का रहने वाला परमेश्वर, आप परमेश्वर को उठाइए और उससे पूछताछ कीजिए, क्योंकि गांव वालों का कहना है कि परमेश्वर की पत्नी संगीता के साथ में छोटू का प्रेम प्रसंग चल रहा था। खबरी जैसे इस तरह की बातें पुलिस वालों से कहता है तो पुलिस खबरी के ही तहरीर पे परमेश्वर को अपनी कस्टडी में लेकर थाने पहुंच जाती है। लेकिन परमेश्वर जब थाने में जाता है, अपने सामने पुलिस वालों को देखता है, उन्हें देखकर थर-थर कांपने लगता है। पुलिस जब छोटू की हत्या के बारे में परमेश्वर से जब पूछताछ करना शुरू करती है, परमेश्वर भी डर के मारे तुरंत ही अपनी सच्चाई कबूल कर लेता है। परमेश्वर जो कि छोटू को बचपन से जानता था, इसीलिए छोटू भी परमेश्वर को अपने बड़े भाई जैसा मानता था। छोटू जब परमेश्वर से खेतों में मुलाकात करता है तो परमेश्वर छोटू को अपने घर पे खाना लाने के लिए भेजता है। लेकिन छोटू जब परमेश्वर के घर पे खाना लाने के लिए जाता है, उसकी पत्नी संगीता को जब पहली बार देखता है तो संगीता की खूबसूरती देख उसके तरफ देखते ही रह जाता है। दरअसल छोटू को पहली नज़र में संगीता से प्यार हो जाता है। छोटू खाना लाकर परमेश्वर को दे तो देता है, उसके बाद अपने घर पे ही आ जाता है, लेकिन उसके बाद से अक्सर संगीता के बारे में ही सोचते रहता है। छोटू को दोबारा कभी मौका ही नहीं मिल पाता है कि वो फिर से संगीता से जाके मुलाकात करे। इसलिए अब छोटू काफ़ी परेशान हो उठता है, सारा काम धंधा छोड़ देता है और हर रोज़ परमेश्वर से मिलने के लिए खेतों में जाता है। जब भी परमेश्वर से मिलने के लिए खेतों में जाता है, घंटों देर बैठकर परमेश्वर से बातचीत करता है ताकि दोपहर का वक्त हो जाए। जैसे ही दोपहर का वक्त हो जाता है, परमेश्वर छोटू को अपने घर पे खाना लाने के लिए भेजता है। छोटू दोबारा जब परमेश्वर के घर पे जाता है तो उस दिन संगीता से बातचीत भी करता है और संगीता की तरफ अजीब नज़रों से देखता है। जब संगीता के तरफ अजीब नज़रों से देखना शुरू करता है तो उसे देखकर संगीता को भी समझने में देर नहीं लगता है कि दरअसल छोटू चाह क्या रहा है। उसके बाद से ये रोज़ का प्रक्रिया बन जाता है। अक्सर छोटू परमेश्वर के घर पे जाता है और खाना लेकर आता है, लेकिन बार बार जब उसके घर पे आना जाना शुरू करता है, इसी बीच में छोटू और संगीता दोनों एक दूसरे के कब करीब आ जाते हैं, दोनों को नहीं मालूम चलता है। और आखिरकार एक दिन छोटू और संगीता सारी मर्यादा की सीमाएं पार कर जाते हैं।
एक बार जब दोनों के बीच में संबंध बनता है, उसके बाद से ये कभी रुकने का नाम ही नहीं लेता है। लेकिन इस बात की जानकारी परमेश्वर को कभी नहीं मालूम चलता है। परमेश्वर के ही गांव का रहने वाला प्रमोद, प्रमोद जिसकी उम्र है लगभग 21 साल। दरअसल प्रमोद भी संगीता को अपना दिल दे चुका था। एक दिन प्रमोद भी अपनी दिल की बात संगीता से कह चुका था, लेकिन संगीता उसे साफ मना कर चुकी थी। लेकिन आखिरकार एक दिन प्रमोद को सच्चाई मालूम चल ही जाता है कि संगीता का छोटू के साथ में अवैध संबंध चल रहा है। जैसे ही प्रमोद को सच्चाई मालूम चलता है, प्रमोद काफ़ी गुस्से में आ जाता है। प्रमोद को लगता है कि संगीता उसे मना कर और छोटू के साथ में रंगरलियां मना रही है, इसीलिए प्रमोद गुस्से में आकर ये सारी सच्चाई परमेश्वर से बता देता है। परमेश्वर को जब सच्चाई मालूम चलता है कि उसकी पत्नी का छोटू के साथ में अवैध संबंध चल रहा है, परमेश्वर को अपने कानों पर यकीन नहीं होता है। इसीलिए परमेश्वर भी एक षड्यंत्र बनाता है दोनों को रंगे हाथ पकड़ने के लिए। हर रोज़ के तरह जब छोटू परमेश्वर से मिलने के लिए जाता है, परमेश्वर हर रोज़ के तरह ही उसे घर पे खाना लाने के लिए भेज देता है। लेकिन छोटू जैसे ही परमेश्वर के घर पे जाता है, परमेश्वर भी चोरी छिपे उसके पीछे पीछे चला जाता है। लेकिन छोटू जैसे ही संगीता के घर के अंदर एंट्री करता है, खाना लाने से पहले दोनों के बीच में संबंध बनना शुरू होता है। लेकिन जैसे ही दोनों के बीच में संबंध बनना शुरू होता है, परमेश्वर दोनों के सामने अचानक पहुंच जाता है और दोनों को आपत्तिजनक स्थिति में देख लेता है। जब दोनों को आपत्तिजनक स्थिति में देखता है, उसके बाद से परमेश्वर छोटू को पकड़कर बुरी तरीके से पिटाई करता है और फिर उसे धमकाते हुए छोड़ देता है। छोटू तो वहाँ से भाग जाता है, लेकिन परमेश्वर अपनी पत्नी की भी बुरी तरीके से पिटाई करता है। उसकी पत्नी तुरंत ही हाथ जोड़ करके खड़ा हो जाती है और अपने पति से माफ़ी मांगते हुए कहती है कि आइंदा से ऐसी गलती नहीं करूंगी। परमेश्वर अपनी पत्नी को छोड़ तो देता है, लेकिन अपनी पत्नी के ऊपर ध्यान रखना शुरू कर देता है। उसके बाद से छोटू और संगीता का दोबारा मुलाकात नहीं हो पाता है। लेकिन परमेश्वर जब भी उन पलों को याद करता है, उसके शरीर में आग लग जाती है और इसी का फायदा प्रमोद उठा लेता है। और आखिरकार प्रमोद भी एक षड्यंत्र बना लेता है। प्रमोद को लगता है कि परमेश्वर के हाथों छोटू का हत्या करवा दे, हत्या के जुर्म में परमेश्वर भी जेल चला जाएगा। उसके बाद उसकी पत्नी संगीता अकेले पड़ जाएगी। संगीता जब अकेले पड़ जाएगी तो आखिरकार मजबूर होकर प्रमोद का प्यार जरूर कबूल कर लेगी। इसी षड्यंत्र के तहत प्रमोद परमेश्वर से मुलाकात करता है और उसे कहता है कि छोटू ने तुम्हारे घर की इज्जत लूट लिया है, अब उसे इस दुनिया में रहने का कोई हक नहीं है। आखिरकार प्रमोद परमेश्वर को इस कदर से चढ़ाता है कि परमेश्वर भी प्रमोद की बातों में आ जाता है और फिर छोटू को इस दुनिया से हटाने के लिए तैयार हो जाता है। लेकिन छोटू को जब इस दुनिया से हटाने के लिए तैयार होता है तो इस षड्यंत्र में प्रमोद को भी शामिल कर लेता है। प्रमोद को शामिल तो कर लेता है, दोनों एक मौके का इंतजार भी करने लगते हैं, लेकिन दोनों को कभी मौका ही नहीं मिलता है।
क्योंकि छोटू भी संगीता से मिलना जुलना बंद कर चुका था। जब दोनों को मौका नहीं मिल पाता है तो आखिरकार परमेश्वर फिर से एक षड्यंत्र बनाता है और अब इस षड्यंत्र में परमेश्वर अपनी पत्नी संगीता को भी शामिल कर लेता है और संगीता से कहता है कि छोटू को मिलने के लिए अपने घर पे बुलाओ। संगीता अपने पति के बातों में आ जाती है और 24 मार्च को छोटू को अपने घर पे मिलने के लिए बुलाती है। जब छोटू संगीता से मिलने के लिए रात्रि के वक्त उसके घर पे जाता है तो उसके घर में पहले से ही परमेश्वर और प्रमोद छुप कर बैठे हुए थे। जैसे ही छोटू संगीता के घर के अंदर एंट्री करता है, परमेश्वर और प्रमोद छोटू को धर दबोच लेते हैं और फिर उसके गले में एक गमछा लपेटकर जोर जोर से खींचने लगते हैं। छोटू भी काफ़ी छटपटाने लगता है और आखिरकार ज़मीन पे गिर जाता है। लेकिन जैसे ही ज़मीन पे गिरता है, संगीता छोटू के दोनों पैर पकड़ लेती है। उसके बाद से परमेश्वर और प्रमोद उसी गमछे को छोटू के गले में लगा के तब तक जोर से खींचते हैं जब तक उसकी साँसें नहीं रुक जाती है। छोटू जैसे इस दुनिया को छोड़ के चला जाता है, उसी रात को ही परमेश्वर और प्रमोद छोटू के डेड बॉडी को एक बोरी में पैक करते हैं और रात्रि को ही उसकी डेड बॉडी को लेकर मेदपुर गांव के एक खेत में ले जाकर फेंक देते हैं। उसके बाद से तीनों अपने घर वापस चले आते हैं। लेकिन पुलिस जब इधर अपराधी को तलाश करना शुरू करती है तो इधर प्रमोद ही खबरी बनकर थाने में जाता है और पुलिस को परमेश्वर के बारे में सूचना देता है। दरअसल प्रमोद को लगता है कि शायद वो कभी पकड़ा ही नहीं जाएगा। वाकई में परमेश्वर जब ये पूरी कहानी पुलिस वालों को बताता है तो पुलिस परमेश्वर के ही तहरीर पर उसकी पत्नी संगीता और प्रमोद दोनों को भी अपनी कस्टडी में लेकर आती है। फिलहाल पुलिस ने इन तीनों आरोपियों को अपने कस्टडी में लेकर इन तीनों पर गंभीर धारा में मुकदमा दर्ज करके जेल भेज दिया है। दोस्तों, इस पूरी घटना के बारे में आप क्या सोचते हैं? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।